हेलो गाइस, आज का जो टॉपिक है वो है हम Connection और database को क्रिएट कैसे करेंगे। देखिए, हमने लास्ट क्या किया था, हमने एक लाइब्रेरी इंस्टॉल की थी पी वाई MySQL और हमने XAMPP इंस्टॉल किया था। और XAMPP में हमें क्या करना पड़ता है, दो चीज स्टार्ट करनी पड़ती है, अपाचे और MySQL. हमें अपाचे और MySQL को स्टार्ट करना है। क्यों स्टार्ट करना है? क्योंकि आपका जो MySQL है वो क्या है, उस XAMPP के अंदर अवेलेबल है। हम क्या करेंगे, ब्राउजर पे जाएंगे, ब्राउजर पे जाके लोकल होस्ट PHP my admin लिखेंगे। अब लोकल होस्ट PHP my admin लिखेंगे तो हमारा क्या होगा, database का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। उस डैशबोर्ड में पहले से बने हुए database है, हम उसको यूज नहीं करेंगे। हम अपना क्या करेंगे, नया database बनाएंगे। वहां पे हम क्या करेंगे, टेबल को क्रिएट करेंगे, इंसर्ट करेंगे, अपडेट करेंगे, सारा का सारा काम हम एक नया database क्रिएट करके करेंगे। तो अभी हमें करना क्या है, मैं आपको प्रोसेस बता देता हूं। हमें उस लोकल होस्ट जो आपका सर्वर है उसको कनेक्ट करना पड़ेगा अपनी Python फाइल में। जब हम लोकल होस्ट को कनेक्ट कर देंगे अपनी Python फाइल में, तब हम database को क्या कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं। तो अभी जो हम देख रहे हैं वो है Connection और database को क्रिएट करना। और Connection और database को क्रिएट करने के लिए गाइज आपको ध्यान रखिएगा, दो चीज का पता होना चाहिए। एक आपकी लाइब्रेरी पी वाई MySQL install करना और दूसरा आपका XAMPP। ये दोनों आपके इंस्टॉल होने चाहिए, तभी आप क्या कर सकते हो, Connection और database को क्रिएट कर सकते हैं। तो देखिए, मैं आपको यहां से डायरेक्ट बताना स्टार्ट कर रहा हूं कि आप Connection कैसे बनाएंगे और database को कैसे क्रिएट करेंगे, और आप यहाँ पे XAMPP को कैसे ओपन करके लोकल होस्ट PHP my admin को कैसे देखते हैं। ये ऑलरेडी बता चुका हूं मैं आपको, मगर मैं एक बार और बता देता हूं। देखिए, आपको क्या करना है, XAMPP का कंट्रोल पैनल स्टार्ट करना है। कंट्रोल पैनल स्टार्ट करने के बाद अपाचे और MySQL स्टार्ट करना है। फिर हम लोकल होस्ट PHP my admin को ओपन करते हैं। चलिए देखिए, स्टार्ट करते हैं। तो आपको कहां पे जाना है, वहीं पे जाना है जहां पे आपने XAMPP को इंस्टॉल किया है। तो हमने जो XAMPP इंस्टॉल किया है वो ई ड्राइव में किया है। देखिए, ई ड्राइव में जाएंगे हम, ये XAMPP दिख रहा है 5.6 और XAMPP ये मैंने पहले से ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है मैंने अपने काम के लिए, मगर मैं जो करने वाला हूं वो इसमें करने वाला हूं XAMPP में। XAMPP में जाके हम क्या करेंगे, यहां से क्या स्टार्ट कर देंगे, कंट्रोल पैनल का ऑप्शन आ रहा है, यहां से कंट्रोल पैनल पे क्लिक करेंगे और कंट्रोल पैनल पे क्लिक करने के बाद आपको दिख रहा है अपाचे और MySQL, मैंने ऑलरेडी स्टार्ट कर रखा है। अगर आपके स्टार्ट नहीं होगा तो यहाँ पे स्टॉप की जगह स्टार्ट लिखा होगा और MySQL के आगे भी यहाँ पे क्या लिखा होगा, स्टार्ट लिखा होगा। आपको इन दोनों को क्या कर देना है, स्टार्ट कर देना है। अब स्टार्ट करने के बाद अब आप ब्राउजर पे जाके क्या लिख सकते हैं, लोकल होस्ट PHP my admin, और आपके database का डैशबोर्ड क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। देखिए, हम ब्राउजर पे जाते हैं और ब्राउजर पे जाके क्या लिख देते हैं, लोकल होस्ट PHP my admin. देखिए, मैंने लोकल होस्ट PHP my admin लिख दिया है। अब लेफ्ट साइड में देखेंगे तो आपके सारे database बने हुए हैं। अब लेफ्ट साइड में जो सारे database बने हुए हैं उसमें हम अपना एक नया database क्या करेंगे, क्रिएट करेंगे और Python की फाइल में हम उसको क्या करेंगे, इंप्लीमेंट करेंगे कि database कैसे क्रिएट होता है, Connection कैसे बनता है। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं Connection बनाना और database क्रिएट करना। देखिए, Connection का मतलब ये हुआ कि आपका ये जो लोकल होस्ट PHP my admin है ये कनेक्ट करना पड़ेगा आपकी Python की फाइल से।
फिर हम database को क्या कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपने इसको नहीं किया तो आप database को क्रिएट नहीं कर सकते हैं। तो फर्स्ट स्टेप में आपको XAMPP के अंदर अपाचे MySQL स्टार्ट करना। अब दूसरे स्टेप में हम connection करेंगे और तीसरे स्टेप में हम database को क्या कर देंगे, क्रिएट कर देंगे। तो चलिए हम Python की फाइल को ओपन करते हैं। देखिए यहाँ से एक फाइल बनाई है मैंने database.py। यहां से सबसे पहले आपको अपनी लाइब्रेरी इंपोर्ट करानी है, जो आपने लाइब्रेरी क्या की थी, इंस्टॉल की थी। लाइब्रेरी इंपोर्ट कराने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखना है import py MySQL as करके कोई भी आप एलियास बना दीजिए जिससे आपको यूज करना हो, नहीं तो आप py MySQL को भी डायरेक्ट यूज कर सकते हैं। मैंने एलियास बना दिया MQ, जो मैंने एलियास बनाया वो क्या बनाया, MQ बनाया। कुछ भी बना सकते हैं आप, कुछ भी नाम दे सकते हैं। अब आप यहाँ पे क्या करेंगे, आप connection को क्या करेंगे, यहाँ पे क्रिएट करेंगे। और connection को क्रिएट करने के लिए हमें connection को क्या करना पड़ेगा, एक वेरिएबल में लेना पड़ेगा और उस वेरिएबल को हम यूज करेंगे। देखिए हम connection को क्रिएट करने वाले हैं, तो मैं यहाँ पे माई ओबीजे करके एक ऑब्जेक्ट ले लेता हूं और यहां पे mq dot connect function का यूज होगा। और कनेक्ट फंक्शन में आपको पास क्या करना है मैं बता देता हूं। यहां पे जब भी आप database को क्रिएट करेंगे तो आपको कनेक्ट में तीन आर्गुमेंट पास करने हैं। अगर कोई क्वेरी और करते हैं, जैसे क्रिएट की टेबल की करना है, इंसर्ट की करना है, सेलेक्ट की करना है, तो आपके कनेक्ट में चार पैरामीटर पास होंगे। क्योंकि देखिए अभी आपका database बना हुआ नहीं है, तो हमें अभी आपको database बना के दिखाना है। तो database बनाने के लिए आपको क्या करना है, इसके अंदर तीन आर्गुमेंट पास करने हैं। क्या क्या, मैं यहाँ पे कमेंट में लिख रहा हूं, एक बार मैं आपको बता देता हूं। पहला लिखना है आपके सर्वर का नाम। सर्वर का नाम एक बार नोटिस कर लीजिएगा कि सर्वर का नाम हमेशा आपके सिस्टम में लोकल होस्ट ही रहेगा, क्योंकि जो आप काम कर रहे हो वो अपने लोकल सिस्टम पे कर रहे हो, तो हमेशा सर्वर का नाम क्या आएगा, लोकल होस्ट। फिर आप यूजर का नाम देंगे, तो यूजर का नाम जो आप वर्क कर रहे हो तो यूजर का नाम आपको क्या लिखना है यहाँ पे, हमेशा ध्यान रखिएगा यूजर का नाम रूट रहेगा। अब आप इसको चेंज भी कर सकते हैं अंदर जाके, XAMPP जो इंस्टॉल्ड हुआ है वहां पे आप रूट को अपने अकॉर्डिंग चेंज भी कर सकते हैं। और तीसरा होता है पासवर्ड। पासवर्ड आपको क्या करना है, पासवर्ड रखना है यहाँ पे, जब भी आप काम करेंगे पासवर्ड रखना है आपको ब्लैंक। तो आपको ये तीन पैरामीटर उसके अंदर क्या करने पड़ेंगे, पास करने पड़ेंगे कॉमा सेपरेटेड करके। तो देखिए कॉमा सेपरेटेड करके ये पैरामीटर कैसे पास होंगे, हम यहाँ पे लिखेंगे लोकल होस्ट, फिक्स है नाम लोकल होस्ट। फिर आप यहाँ पे लिखेंगे रूट, सिंगल और डबल कोटेशन किसी में भी पास कर सकते हैं, और कॉमा करके यहाँ पे आप पासवर्ड को छोड़ देंगे ब्लैंक। एक चीज का ध्यान रखिएगा कि रूट आप चेंज भी कर सकते हैं और पासवर्ड भी आप चेंज कर सकते हैं ब्लैंक की जगह। वो चेंज करने के बाद आपको यहाँ पे ये पास करना पड़ेगा। ये आपका कनेक्ट हो चुका है। कनेक्ट होने के बाद हम चेक करते हैं कि कोई एरर है कि नहीं है। तो हम अपनी कमांड पे जाते हैं, कमांड पे जाके इस फाइल को रन करते हैं, Python database dot P Y.
देखिए कोई भी एरर नहीं आई है तो मतलब आपका क्या होगा है, connection क्रिएट हो चुका है। अब connection क्रिएट होने के बाद अब हम database को क्रिएट करने का क्या लिखेंगे, सिंटैक्स लिखेंगे। तो एक चीज का ध्यान रखिएगा गाइस कि आपको जब connection क्रिएट करते हैं तो आपको एक कर्सर ओपन करना पड़ता है, और कर्सर इस, इसमें प्री डिफाइंड फंक्शन है कि कर्सर की हेल्प से हम database के क्रिएट करने का सिंटैक्स लिखेंगे, इंसर्ट करने का। तो यहाँ पे कर्सर को ओपन करना बहुत जरूरी है। तो कर्सर को ओपन करने के लिए हम फंक्शन यूज करेंगे कर्सर, मगर उसको भी एक वेरिएबल में स्टोर करना है तो हम यहाँ पे लिख देते हैं कर्सर ओबीजे नाम का एक वेरिएबल ले लिया, जो आपका ऑब्जेक्ट है माई ओबीजे डॉट कर्सर। अब कर्सर ओपन करने के बाद आप क्वेरी को क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। देखिए कर्सर ओपन करने के बाद भी हम फाइल को चेक करते हैं कि आपकी क्वेरी सही है कि नहीं। देखिए मतलब आपका सिंटैक्स सही है कि नहीं, देखिए कोई भी एरर नहीं है। अब हम क्वेरी को लिखने स्टार्ट करेंगे और क्वेरी को लिखने के लिए हम ट्राई और एक्सेप्ट का यूज करेंगे। ट्राई और एक्सेप्ट का यूज क्यों करेंगे मैं बता देता हूँ। ट्राई में हम database को क्रिएट करने का सिंटैक्स लिखेंगे और एक्सेप्ट के अंदर हम कोई भी मैसेज डिस्प्ले कर देंगे जो भी एरर आ सकती है। मान लीजिए database ऑलरेडी एग्जिस्ट, क्योंकि जब आप database क्रिएट कर देंगे और दोबारा से इस फाइल को रन करेंगे तो वो एरर देने लग जाएगा, database ऑलरेडी एग्जिस्ट। तो हम यहाँ पे उसको हैंडल कर सकते हैं कि वो एरर ना दे। तो हम ट्राई के अंदर database को क्रिएट करने का सिंटैक्स लिखेंगे और एक्सेप्ट के अंदर हम एरर को डिस्प्ले करने का सिंटैक्स लिखेंगे। तो पहले हम ट्राई को यूज करते हैं। देखिए ट्राई के अंदर हम स्टार्ट करते हैं database को क्रिएट करने का सिंटैक्स। अब database को क्रिएट करने के लिए हमें ध्यान रखना है इस कर्सर ऑब्जेक्ट को यूज करना पड़ेगा। तो हम database को क्रिएट करने का सिंटैक्स लिख देते हैं, डीबी करके मैंने एक बना दिया। और database को क्रिएट करने का जो सिंटैक्स होता है वो क्या होता है मैं आपको बता देता हूं। यहां पे लिखना है आपको create database. Create database keyword fix है, उसके बाद आप अपना database का नाम देंगे। Database का नाम क्या है मैं आपको बता देता हूं। देखिए database है क्या, जहां पे हम डेटा को क्या करेंगे, स्टोर करेंगे, वो database का, का नाम आपको देना है। तो database का नाम हमने यहाँ पे दे दिया स्कूल। स्कूल नाम से हम database बनाने वाले हैं, उसके अंदर हम पूरे के पूरे प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट करेंगे। एक सिंपल सा प्रोजेक्ट बनाएंगे जिसके अंदर इंसर्ट, अपडेट, डिलीट, सर्चिंग, ये सारा प्रोसेस होगा। तो जो हमारे database का नाम है वो क्या है, स्कूल है। ये हमारी क्वेरी हो गई है create database. अगर आपको कोई और database बनाना है तो आप बना सकते हैं। ये अभी मैंने स्कूल नाम का बनाया। अब आपको इसको cursor OBJ dot execute function आता है। एग्जीक्यूट फंक्शन के बीच में डीबी को आप क्या कर देंगे, यहाँ पे पास कर देंगे। तो एक चीज का ध्यान रखिएगा कि ये जो एग्जीक्यूट है ये कर्सर का जो ऑब्जेक्ट है उसके साथ में काम करता है। और इसके बाद बीच में आपने क्वेरी को क्या कर दिया, पास कर दिया। और यहाँ पे प्रिंट कर देंगे हम कोई भी एक मैसेज, database क्रिएटेड।
और एरर एक्सेप्ट के अंदर हम एरर मैसेज डिस्प्ले कर देंगे, कोई भी मान लो एरर आ सकती है तो हम यहाँ पे लिख देते हैं डेटाबेस एरर। तो ध्यान से देखिएगा, मैंने डीबी में लिखा है create database, database का नाम, और फिर कर्सर ऑब्जे किया, एग्जीक्यूट किया और डीबी को यहाँ पे क्या कर दिया, पास कर दिया, और प्रिंट के अंदर डेटाबेस क्रिएटेड लिख दिया और प्रिंट के अंदर डेटाबेस एरर लिख दिया एक्सेप्ट के अंदर। तो ये हमारी क्वेरी क्या हो चुकी है, बन चुकी है, हमने एग्जीक्यूट करा दिया है। अब हम इस फाइल को क्या करेंगे, रन करेंगे। रन करने के बाद हम चेक करेंगे कि हमारा डेटाबेस बना है कि नहीं बना है। वो कहां जाके चेक करेंगे, लोकल होस्ट PHP my admin के अंदर। देखिए यहां पे जाते हैं और इस फाइल को रन कर देते हैं यहां से। देखिए यहां पे लिखा हुआ आ गया डेटाबेस क्रिएटेड। अब हम यहाँ पे कहां पे जाएंगे, अपने लोकल होस्ट PHP my admin में, और यहाँ पे जाके रिफ्रेश कर देंगे। देखिए रिलोड कर देंगे इसको, और ध्यान से नोटिस करिएगा कि ये स्कूल नाम का डेटाबेस क्या हो चुका है, बन चुका है। यहाँ पे देखिए आपको मैंने दिखा भी दिया स्कूल नाम का क्या है, डेटाबेस बन चुका है। अब डेटाबेस क्रिएट कैसे करते हैं, इसके सिंटेक्स को एक बार और समझ लेते हैं। आपने Connection किया, Connection करने के बाद कर्सर को ओपन किया, फिर क्वेरी को लिखा, फिर एग्जीक्यूट किया। इतना ही प्रोसेस होता है डेटाबेस को क्रिएट करने का। तो जो आज हमने देखा है वो क्या देखा है, हम Connection कैसे बनाते हैं और डेटाबेस को क्रिएट कर, कैसे करते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे कि डेटाबेस में डेटा टाइप्स कौन-कौन से होते हैं। फिर हम उसके बाद देखेंगे कि टेबल कैसे क्रिएट करते हैं, इंसर्ट कैसे करते हैं। ये सारा हम एक एक करके स्टेप में चलेंगे, जिससे आपको क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा।